Hey everyone, welcome back to my Sv Medicourse channel. And आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे IV Cannula क्या होता है, जिसमें हम आपको बताएंगे IV Cannula के colour, size, diameter, length, flowrate और उसके uses के बारे में। तो चलते हैं अपने वीडियो की तरफ। सबसे पहले हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे IV Cannula का मतलब क्या होता है। जैसे कि आई का मतलब होता है इंट्रा, वी का मतलब होता है वेंस और कैनुला यानी कि एक कैनाल यानी कि एक पाइप। ओके, अब डेफिनेशन समझ लेते हैं IV Cannula का मतलब क्या होता है। एक cannula is a tube. Cannula क्या है? एक ट्यूब है, एक पाइप है that can inserted into the body, जो कि हम क्या करते हैं बॉडी में इंसर्ट करते हैं, उसको हम क्या कहते हैं कैनुला कहते हैं। और कहाँ पे इंसर्ट करना होता है? इंट्रावेनस यानी कि वेंस के अंदर। तो यहाँ पे I hope कि ये फुल फॉर्म आपको समझ में आया होगा। नेक्स्ट हम डिस्कस करेंगे पर्पज ऑफ IV Cannula, यानी कि IV Cannula का क्या-क्या पर्पज होता है, क्या-क्या उद्देश्य होते हैं। जिसमें फर्स्ट पॉइंट है रिपीटेड ब्लड सैम्पलिंग। ब्लड का सैंपल लेना होता है, कोई डिजीज़ हो गया है उसको डायग्नोज करने के लिए ब्लड का सैंपल लेना होता है, उसके लिए हम यूज करते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है इंट्रावेनस फ्लूइड एडमिनिस्ट्रेशन। अगर वेंस के थ्रू फ्लूइड को एडमिनिस्टर करते हैं डिहाइड्रेशन के कंडीशन, वोमिटिंग के कंडीशन में, तो उसमें भी हम क्या करते हैं IV Cannula का यूज करते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है इंट्रावेनस मेडिकेशन एडमिनिस्ट्रेशन। वेंस के थ्रू जो मेडिकेशन को एडमिनिस्टर किया जाता है उसके लिए यूज करते हैं। नेक्स्ट वन है इंट्रावेनस कीमोथेरेपी एडमिनिस्ट्रेशन। जो भी कीमोथेरेपी है ड्रग्स जो कि स्पेशली कैंसरस वाले पेशेंट में यूज करते हैं, उसके लिए यूज करेंगे यहाँ। नेक्स्ट पॉइंट है इंट्रावेनस न्यूट्रिशनल सपोर्ट। इंट्रा यानी कि इनर एंड वेनस यानी कि रिलेटेड टू वेंस, यानी कि वेंस के अंदर न्यूट्रिशनल सपोर्ट, जो कि अगर कोई पर्सन माउथ के थ्रू न्यूट्रिशन अपना डाइट नहीं ले पा रहा है तो हम वेंस के थ्रू भी हम क्या करेंगे, उनको न्यूट्रिशन प्रोवाइड कर सकते हैं। एंड लास्ट पॉइंट है इंट्रावेनस ब्लड और ब्लड प्रोडक्ट्स एडमिनिस्ट्रेशन, मतलब कि ब्लड ट्रांसफ्यूजन के लिए भी हम क्या करते हैं IV Cannula का यूज करते हैं। अब नेक्स्ट हम डिस्कस करते हैं पार्ट्स ऑफ IV Cannula, मतलब कि जो भी IV Cannula है, इंट्रावेनस जो कैनुला है, उसको क्या, उसके क्या-क्या पार्ट्स होते हैं, जो कि देखने में एक ऐसा कैनुला आता है और एक नॉर्मली ऐसा भी कैनुला आता है, जिसको कि इस कैनुला को हम बटरफ्लाई कैनुला भी कहते हैं, जो कि ये क्या है, नॉर्मल फ्लूइड या फिर स्मॉल अमाउंट में फ्लूइड के अमाउंट को चढ़ाने के लिए, एडमिनिस्टर करने के लिए हम बटरफ्लाई का यूज कर सकते हैं। और यहाँ पे है IV Cannula, जिसमें कि आप हर एक पार्ट को यहाँ पे देख सकते हैं कि क्या-क्या पार्ट्स के नाम हैं। नेक्स्ट हम डिस्कस करेंगे कलर के बारे में। जो ये वाला पार्ट्स होता है ये कलर को इंडिकेट करता है ताकि हम आइडेंटिफाई कर सकें कि जो कैनुला का कलर है वो क्या है और इसी के अकॉर्डिंग उसके size को हम पता कर सकते हैं। तो जो ऑरेंज कलर का जो कैनुला होता है वो उसका जो नंबर होता है 14 गॉज का होता है और इसका जो एक्सटर्नल diameter होता है वो 2.1 mm होता है। इसकी जो length होती है ऑरेंज वाले की 45 mm होती है और जो flowrate होता है वो 240 ml पर मिनट, यानी कि एक मिनट में 240 ml इसमें जो भी फ्लूइड होता है वो फ्लो होता है। और यूजेज इसका क्या होता है, ट्रॉमा एंड मेजर सर्जरी के दौरान इसका यूज करते हैं, या फिर रैपिड ब्लड ट्रांसफ्यूजन के दौरान यूज इसका यूज करते हैं, या फिर इंट्रावेनस फ्लूइड को एडमिनिस्टर करते हैं, तब हम ऑरेंज कलर के कैनुला का यूज करते हैं। क्योंकि यहाँ से स्पेशली क्वेश्चन, अ, क्या आता है, नंबर के बारे में ज़्यादा पूछा जाता है कि ऑरेंज कलर का जो, अ, कैनुला होता है वो कितने गॉज का होता है या फिर कितने नंबर का होता है। नेक्स्ट हम कलर की बात करेंगे ग्ले-, ग्रे कलर कैनुला। जो ग्रे कलर का कैनुला होता है उसका जो नंबर होता है 16 गॉज का होता है। इसका जो एक्सटर्नल diameter होता है 1.8 mm होता है। length इसकी 45 mm होती है और flowrate 180 ml पर मिनट होता है। और इसका यूजेज हम कहाँ करते हैं, ट्रॉमा एंड मेजर सर्जरी या फिर रैपिड ब्लड ट्रांसफ्यूजन या फिर इंट्रावेनस फ्लूइड्स के दौरान करते हैं। तो ये था ग्रे कलर का कैनुला। नेक्स्ट हम बात करेंगे वाइट कैनुला के बारे में। इसका जो नंबर होता है 17 गॉज होता है, एक्सटर्नल diameter 1.7 mm होता है और इसकी जो length होती है 45 mm होती है, flowrate 142 ml पर मिनट होता है। और इसका यूजेज कहाँ करते हैं, सीवियर ट्रॉमा, मेजर सर्जरी या फिर rapid blood transfusion and intravenous fluids administer के दौरान इसका यूज करते हैं। नेक्स्ट डिस्कस करेंगे ग्रीन के बारे में। जो ग्रीन कलर का जो कैनुला होता है वो 18 गॉज का होता है और इसका जो एक्सटर्नल diameter होता है 1.3 mm होता है। इसकी जो length होती है 45 mm होती है और flowrate इसका जो होता है 90 ml पर मिनट होता है। इसका यूजेज कहाँ करते हैं, सीवियर ट्रॉमा हो गया है या फिर मेजर सर्जरी हुई होती है उस दौरान करते हैं, रैपिड ब्लड ट्रांसफ्यूजन के दौरान करते हैं और इंट्रावेनस फ्लूइड्स को एडमिनिस्ट्रेशन के दौरान करते हैं।
नोट में कुछ इंपॉर्टेंट बात लिखी हुई है। Most common use of cannula in hospital for blood transfusion. Hospital में कॉमनली कौन सा कैनुला यूज करते हैं ब्लड ट्रांसफ्यूजन के दौरान? वो होता है ग्रीन कैनुला। नेक्स्ट हम डिस्कस करेंगे पिंक कैनुला के बारे में, जिसका जो नंबर होता है ट्वेंटी गॉज का होता है। इसका external diameter one point one M M होता है। Length इसकी थर्टी टू एम एम की होती है। Flow rate sixty M L per minute होता है। और ये यूजेज कहाँ पे इसके होते हैं? तो आइडियल फॉर आईवी फ्लूइड्स, ये आईवी फ्लूइड्स के लिए बहुत अच्छा है इसका यूज करना। और फॉर मेडिकेशन एडमिनिस्ट्रेशन और मेडिसिन एडमिनिस्टर करने के लिए भी हम पिंक कैनुला का यूज करते हैं। नेक्स्ट हम बात करेंगे ब्लू कैनुला। ब्लू कैनुला का जो size होता है या जो नंबर होता है वो 22 गॉज का होता है। Diameter 0.9 mm होता है। Length इसकी 25 mm होती है। जो flowrate होता है 36 ml पर मिनट होता है। और ब्लू कैनुला का यूज हम आईवी इन्फ्यूज़न के दौरान करते हैं। और यहाँ पे भी एक इंपॉर्टेंट बात लिखी हुई है, commonly used in women. Women में इसका ज़्यादातर ब्लू कैनुला का यूज किया जाता है। नेक्स्ट हम कैनुला के बारे में डिस्कस करेंगे येलो कैनुला। जो येलो कैनुला होता है इसका जो नंबर होता है या इसका जो size होता है 24 गॉज का होता है। इसका जो diameter होता है 0.7 mm होता है। नेक्स्ट जो length होता है 19 mm होता है और जो flowrate होता है 23 ml पर मिनट होता है। इसका यूज कहाँ पे हम करते हैं? Used in infants and old age patient. जो इन्फेंट होते हैं और जो ओल्ड एज वाले जो पर्सन होते हैं उनमें हम येलो कैनुला का यूज करते हैं। नेक्स्ट है for medication and fluid infusion. Medication और फ्लूइड को इन्फ्यूज़न करने के लिए भी हम येलो कैनुला का यूज करते हैं। नेक्स्ट हम डिस्कस करेंगे पर्पल कैनुला। जो पर्पल कैनुला होता है इसका जो नंबर या इसका जो size होता है 26 गॉज का होता है। Diameter जो होता है 0.5 mm होता है। Length इसकी 19 mm होती है और जो flowrate होता है 10 ml पर मिनट होता है। और इसका यूज कहाँ करते हैं? Used for neonates, old age patient. So neonates होते हैं और जो ओल्ड एज वाले जो पेशेंट होते हैं उनमें हम पर्पल कैनुला का यूज करते हैं।